फ्रांस से 7000 किलोमीटर का हवाई सफ़र तय करने के बाद आज भारत की सरजमी पर Rafale विमान पहुँच गए। Rafale विमान के स्वागत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक संस्कृत का श्लोक लिखा। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा, राष्ट्ररक्षासमं पुण्यं राष्ट्ररक्षासमं व्रतम् राष्ट्ररक्षासमं यज्ञो दृष्टो नैव च नैव च नभः स्पृशं दीप्तम स्वागतम। इसका मतलब है राष्ट्र की रक्षा से बड़ा ना कोई पुण्य है, ना कोई व्रत है और ना कोई यज्ञ है। आकाश को स्पर्श करने वाले स्वागत है। वहीं Rafale विमानों के अंबाला एयरबेस पर लैंड करने पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वायुसेना को बधाई दी। उन्होंने ट्वीट कर कहा, बर्ड्स अंबाला में सुरक्षित उतर गए हैं। उन्होंने इसका एक वीडियो भी ट्वीट किया है। भारत में Rafale लड़ाकू विमानों का पहुंचना हमारे सैन्य इतिहास में एक नए युग की शुरुआत है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि ये मल्टी रोल वाले विमान वायुसेना की क्षमताओं में क्रांतिकारी बदलाव लाएंगे। बताते चलें कि भारत ने बेहद उन्नत एफ सिक्सटीन और टाइफून जैसे लड़ाकू विमानों की तुलना में फ्रांसीसी Rafale पर विश्वास जताया। इसका कारण है कि विमान की लागत का करीब तीस फीसद अकेले रडार और सेल्फ प्रोटेक्शन सिस्टम उपकरणों पर खर्च किया गया है, जिसके कारण इसका पता लगाना और निशाना बनाना बेहद मुश्किल होगा। चीन के पास भारत के रूसी सुखोई तीस की तकनीक से मिलता जुलता विमान है। ऐसे में उन्होंने इसकी तकनीक का अध्ययन किया होगा। हालांकि Rafale उसके लिए आश्चर्य होगा। भारत के Rafale के मुकाबले का चीन के पास फिलहाल कोई विमान नहीं है। Rafale ने कई मोर्चों पर खुद की श्रेष्ठता साबित की है, जबकि अभी तक चीन के विमानों का किसी भी मुकाबले में परीक्षण नहीं हुआ है। वहीं Rafale ने खुद को लीबिया, इराक और सीरिया के संघर्षों में बेहतरीन प्रदर्शन किया है। Rafale हवा से हवा में मार करने वाली मीतियोर मिसाइलों से लैस है, जो 150 किलोमीटर दूर लक्ष्य को निशाना बनाने में सक्षम है। बिना सीमा पार किए यह दुश्मनों के विमानों को निशाना बना सकती है। रडार गाइडेड और ध्वनि की गति से चार गुना ज़्यादा तेज है। चीन और पाकिस्तान के पास इसके मुकाबले की कोई मिसाइल नहीं है। साथ ही Rafale में स्कैल्प मिसाइल 600 किलोमीटर दूर से अचूक निशाना लगाने में भी सक्षम है।